Very good morning student. Student आपका EXERCISE नंबर 8.1 रह गया था, स्किप हो गया था, तो आज मैंने आपके इसी EXERCISE को लिया है 8.1। तो इसे सॉल्व करने से पहले मैं आपको बता दूँ स्टूडेंट, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? 100 सेंटीमीटर, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। ठीक है, मैंने आपको पहले ही बता दिया और मैं एक बार आपको फिर ये इंट्रोड्यूस करा रही हूँ कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं स्टूडेंट। तो एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, 100 सेंटीमीटर होते हैं। आप इसे अच्छे से लर्न कर लीजिए। ठीक है, आपको चेंज करना है यहाँ पर 3 मीटर को सेंटीमीटर में। जब एक मीटर में थ्री हंड्रेड, जब एक मीटर में 100 सेंटीमीटर आता है तो 3 मीटर में कितने सेंटीमीटर आ जाएंगे? 300 सेंटीमीटर हो जाएंगे। सेम यहाँ पर करना है, ये तो ऑलरेडी 7 सेंटीमीटर में है, ये आप इसे चेंज करिए तो ये क्या हो जाएगा 800 सेंटीमीटर, और इसी में 7 और प्लस करिए तो क्या हो जाएगा यहाँ पे 807 सेंटीमीटर। ठीक है, सेम आप यहाँ पर भी करेंगे, क्या करेंगे यहाँ पे 3 मीटर और 34 सेंटीमीटर, तो थ्री, अ, थर्टी, ट्वेंटी फोर तो ऑलरेडी सेंटीमीटर में है, तो आप बस इसे चेंज करेंगे और इसमें प्लस कर देंगे तो इस तरह से आपका ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, बाकी रेस्ट सारे प्रॉब्लम आप इसी तरह से सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर आप देखिए सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करना है। ठीक है, सेंटीमीटर में मीटर को चेंज करने के लिए जो भी नंबर होगा स्टूडेंट आप उसे 100 से डिवाइड करेंगे। 0 से 0 कैंसिल, इस 0 से ये 0 कैंसिल, तो आंसर क्या आ गया 20, जो कि मैंने यहाँ पर राइट कर दिया है। सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए ऑलवेज आप क्या करेंगे, 100 से डिवाइड करेंगे। ठीक है, हर एक नंबर को क्या करेंगे, 100 से डिवाइड करेंगे। तो सेम वर्क मैंने यहाँ पर भी कर दिया है, तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे 50, जो कि मैंने यहाँ पर राइट किया है। तो आप इसे सच ऐसा अपनी बुक में नोट डाउन करेंगे।